नमस्कार, आज हम आठवीं कक्षा का ड्राइंग सब्जेक्ट का वार्षिक आकलन यानी कि वार्षिक परीक्षा मार्च 2023 का प्रश्न पत्र डिस्कस कर रहे हैं। इसमें कुल मिलाकर 42 प्रश्न हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, प्रश्न संख्या एक से 25 तक एक अंक का है, प्रश्न संख्या 26 से 33 तक दो अंक, प्रश्न संख्या 34 से 41 तक तीन अंक तथा प्रश्न संख्या 42 15 अंक का है। भाग क यानी कि जो पार्ट ए है वो एमसीक्यूज है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। इसमें सबसे पहला प्रश्न है, चित्रों में छाया दिखाने के लिए सामान्यतः किस विधि का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन है क दिशात्मक, ख क्रॉस हैचिंग, ग स्टिपलिंग, घ मिक्सिंग। जनरली जो मेथड यूज किया जाता है वो किया जाता है मिक्सिंग, यानी कि घ उत्तर रहेगा। प्रश्न नंबर दो, भूदृश्य चित्रण के मुख्य घटक कौन से हैं? भूमि, आकाश, वातावरण, मौसम, उपरोक्त सभी। जो लैंडस्केप के कंपोनेंट्स की बात हो रही है यहाँ पर, तो इसका उत्तर रहेगा घ, उपरोक्त सभी। प्रश्न संख्या तीन, फुलझड़ी को घर के कौन से हिस्से में लगाया जाता है? मुख्य द्वार पर, रसोई घर में, बैठक कक्ष की छत में, स्नान घर में। तो इसका उत्तर है बैठक कक्ष की छत में। शादी होती है ना, जब दुल्हन फुलझड़ी लेकर आती है, उसको हम बैठक कक्ष की छत में लगाते हैं, वहां पर टांगी जाती है। माइकल एंजेलो का संबंध कला की किस विधा से था? क चित्रकला, ख संगीत, ग नृत्य, घ रंगोली। तो इसका उत्तर है जो माइकल एंजेलो थे वो चित्रकला से संबंध रखते थे। वृत्त कैसी आकृति मानी जाती है? क त्रिआयामी, ख द्विआयामी, ग क और ख दोनों, घ जो ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर है ख द्विआयामी। प्रश्न संख्या छह, मधुबनी परंपरागत कला का संबंध बिहार राज्य के कौन से जिले से है? क पूर्णिया, ख पटना, ग गया और घ दरभंगा। तो मधुबनी जो कला है वो बिहार की लोक कला है। जैसे अपने हरियाणा की सांझी है ना, वैसे ही मधुबनी बिहार राज्य की लोक कला है और ये पूर्णिया और दरभंगा दोनों जिलों की है। तो इसमें दोनों उत्तर ठीक है। जब दो श्रेणी के रंगों को आपस में मिलाया जाता है तो कौन सी श्रेणी के रंग प्राप्त होते हैं? क प्राथमिक, ख द्वितीयक, ग तृतीयक, घ ये सभी। उत्तर है तृतीयक। जब प्राथमिक श्रेणी के रंगों को, दो श्रेणी के रंगों की बात हो रही है ना, जब प्राथमिक को और सेकेंडरी यानी कि प्राइमरी और सेकेंडरी को मिला देंगे तो टर्सरी यानी कि थर्ड कैटेगरी के कलर्स जो हमें प्राप्त होंगे। प्रश्न संख्या आठ, वस्तु चित्रण करते समय किस बात का विशेष ध्यान रखना अति आवश्यक होता है? क रंग, ख पेपर, ग पेंसिल, घ अनुपात। वस्तु चित्रण, प्रश्न को ध्यान से देखना, वस्तु चित्रण की बात हो रही है यहाँ पर, तो अनुपात का ध्यान रखना सबसे आवश्यक है।
प्रश्न संख्या नौ, मानव चेहरे के अनुपातिक चित्रण के अनुसार चेहरे को कितनी इकाइयों में बांटा जाता? क एक, ख दो, ग तीन, घ चार। तो जो उत्तर है वो है ग तीन। यानी कि अगर नाक को एक इकाई माना जाए तो नाक से नीचे ठोड़ी तक एक इकाई होती है और नाक से ऊपर माथे तक एक इकाई होती है। तो कुल मिलाकर कितनी इकाई हुई? तीन। प्रश्न संख्या दस, बीजना जो हमारी परंपरागत वस्तु यह किस काम आता? क बेकार सामान का प्रयोग करने के लिए, ख बीज रखने के लिए, ग घर सजाने के लिए, घ हवा करने के लिए। उत्तर है घ हवा करने के लिए। डिजाइन के मुख्य सिद्धांत कौन कौन से हैं? क संतुलन, ख अनुपात, ग लय, घ सभी। तो डिजाइन के जो मुख्य सिद्धांत है वो संतुलन भी है, अनुपात भी है, लय भी है, तो उत्तर रहेगा घ यानी कि सभी। परिधि पर स्थित दो बिंदुओं को मिलाने वाला रेखाखंड क्या कहलाता है? क चाप, ख जीवा, ग अर्धवृत्त, घ स्पर्श रेखा। प्रश्न ध्यान से पढ़ो, आप इसका उत्तर चाप लगाओगे क्योंकि परिधि पर स्थित दो बिंदुओं को मिलाने वाला रेखाखंड पूछा गया है। चाप जो है वो परिधि पर स्थित दो बिंदुओं के बीच की दूरी होती है और जब परिधि पर स्थित दो बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड की बात हो रही है तो उत्तर रहेगा ख यानी कि जीवा। प्रश्न संख्या तेरह, गति चित्र के अंतर्गत किस प्रकार के चित्र बनाए जाते हैं? क गतिमान छायाचित्र, ख मॉडल, ग पहाड़, घ सजावटी डिजाइन। गति चित्र, गति चित्र की बात हो रही है यहाँ पर, यानी कि एक्शन ड्राइंग, तो गतिमान छायाचित्र उत्तर है। प्रश्न संख्या चौदह, हवाई दृष्टिकोण में पास की वस्तु कैसी दिखाई देती है? क धुंधली, ख दूर, ग साफ, घ सामान्य। हवाई दृष्टिकोण यानी कि एरियल पर्सपेक्टिव, धुंधली का तो मतलब ही नहीं बनता क्योंकि दूर की धुंधली दिखाई देती है, दूर भी नहीं होगी क्योंकि पास की वस्तु की बात हो रही है, तो उत्तर है ग यानी कि वो साफ दिखाई देती है। जितनी दूर जाते जाएंगे उतना ही धुंधला दिखाई देता जाएगा। प्रश्न संख्या पंद्रह, माइकल एंजेलो का संबंध किस देश से था? क इटली, ख फ्रांस, ग न्यूजीलैंड, घ इंग्लैंड। माइकल एंजेलो का संबंध था इटली यानी कि क उत्तर है। अब हम देखते हैं भाग ख वस्तुनिष्ठ प्रश्न। प्रश्न संख्या सोलह से अठारह तक खाली स्थान भरने हैं। प्रश्न संख्या सोलह, वस्तु चित्रण में डैश और डैश का अनुपात अति महत्वपूर्ण है। यानी कि जब हम वस्तु चित्रण करते हैं तो उसमें किस चीज का अनुपात महत्व रखता है? ऊंचाई और चौड़ाई का।
चित्रकार विंसेंट विलियम वैन गो का जन्म किस देश में हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था नीदरलैंड में। प्रश्न संख्या अठारह, बी ग्रेड के बढ़ते क्रमानुसार पेंसिल का हल्कापन डैश की तरफ़ बढ़ता है। आपको पता है पेंसिल दो ग्रेड में होती हैं, एच वाली हार्ड होती हैं, बी वाली सॉफ्ट होती हैं। तो बी ग्रेड जो बढ़ता जाता है तो पेंसिल का हल्कापन गहरेपन की तरफ़ बढ़ता जाता है। तो उत्तर क्या है यहाँ पर, क्या भरा जाएगा? गहरापन। अब प्रश्न संख्या 19 से 21 तक सत्य और असत्य कथन बताने हैं। प्रश्न संख्या 19, मानव चित्रण करते समय चेहरे को पाँच इकाइयों में बांटा जाता है। सत्य या असत्य प्रश्न पहले भी आया है। चेहरे को तीन इकाइयों में बांटा जाता है, तो इसका ऑप्शन रहेगा असत्य है ये कथन। प्रश्न संख्या 20, जिस बिंदु पर प्रकार की नोक रखकर वृत्त खींचते हैं वह त्रिज्या कहलाता है। नहीं, आपको पता है केंद्र बिंदु से परिधि तक की दूरी को त्रिज्या कहा जाता है। जिस बिंदु पर प्रकार की नोक को रखकर वृत्त खींचते हैं वो कहलाता है वृत्त का केंद्र, यानी कि ये भी असत्य है। प्रश्न संख्या 21, सांझी को देवी दुर्गा का रूप माना जाता है। इसमें सत्य और असत्य नहीं लिखा हुआ है, तो ये आपको खुद लिखना है और ये जो कथन है वो सत्य है। सांझी को देवी दुर्गा का रूप माना जाता है। प्रश्न संख्या 22 से 25 तक सही मिलान करें। प्रश्न संख्या 22 से 25 एक बार देखो ध्यान से। दिशात्मक विधि, वृत्त की परिधि का भाग, मधुबनी, सांझी। जो आगे ऑप्शन है जहाँ पर मिलान करना है, चाप, बिहार नेपाल, बाल झाड़ और झाड़ियाँ, मिट्टी के सितारे। सबसे पहले तो देखो आप सांझी, जो हम हमारे हरियाणा की लोक कला भी है, मिट्टी के सितारे। तो सांझी 25 नंबर को किससे मिलाएँगे? मिट्टी के सितारे। अब देखते हैं मधुबनी। मधुबनी आपको पता बिहार और नेपाल की कला है, लोक कला, तो 24 को बिहार और नेपाल से मिला देंगे। इसके बाद वृत्त की परिधि का भाग, वृत्त की परिधि का भाग आपको पता है चाप कहलाता है। अब बचा दिशात्मक विधि और इधर ऑप्शन बचा बाल, झाड़ और झाड़ियाँ। दिशात्मक विधि में दिशा की तरीके से काम किया जाता है, पेंसिल को रख के एक दिशा में बढ़ाया जाता है, स्ट्रोक्स लगाए जाते हैं एक तरीके से। तो इसका ऑप्शन रहेगा बाल, झाड़ और झाड़ियाँ। अब हम देखते हैं भाग ग, अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न। सांझी के विषय में दो वाक्य लिखें। सांझी के विषय में दो वाक्य। सांझी को देवी दुर्गा का रूप माना जाता है, आपको पता ही है हरियाणा की लोक कला है। कनागत के बाद जब नवरात्रि आते हैं ना, तो कुंवारी लड़कियाँ और औरतें मिलकर सांझी बनाती हैं। फिर सांझी का भाई आता है। आखिरी दिन जब सांझी को ले जाया जाता जोड़ में तैराने के लिए, तो मिट्टी की हांडी में रख के, एक मटके में रख के उसके अंदर छेद करके लेके जाते और तालाब में तैरा देते हैं।
और फिर जो लड़के होते हैं वो उसको तालाब पूरा नहीं तैरने देते, उसको फोड़ देते हैं। <clears throat> अगला प्रश्न है, ठाठिया क्या होता है और यह किस काम आता है? ठाठिया यानी कि ठाठिया क्या होता है, जो पहले के टाइम पे देखा हो आपने, डलड़ी बोलते थे जिनको, अखबार आज जिसको हम पेपर मैशी कहते हैं। अखबार पुराने कागज उनको भिगो कर रख देते थे तीन चार दिन के लिए और फिर उसके अंदर मुल्तानी मिट्टी डाल के उनको कूट लेते थे। उससे क्या होता था, वो बिल्कुल चिकनी मिट्टी की तरह बन जाता था। फिर उससे जैसे बोइया होता है ना, ऐसे बर्तन बनाए जाते थे जो बिल्कुल लाइट वेट होते थे और बिल्कुल सॉफ्ट अच्छे होते थे। फिर उसके ऊपर रंग कर देते थे, सफेद रंग करते थे मेनली, और गेरू से उसके ऊपर डिजाइन बना देते। और शादी में ना जो सूखी मिठाई होती है, लड्डू जलेबी डालने के काम आता था। अगला प्रश्न है, चित्र बनाने में हवाई दृष्टिकोण का क्या उपयोग होता है? चित्र बनाने में हवाई दृष्टिकोण में पास की वस्तु दूर की वस्तु से साफ दिखाई देती है और भूदृश्य चित्रण में ना दूरी बढ़ने पर वातावरण में धूल के कण होते हैं और नमी की वजह से तो जो दूर की चीजें होती है ना वो धुंधली दिखाई देने लगती है। इसी को क्या कहते हैं, हवाई दृष्टिकोण। इसके बाद है चित्रकार पाब्लो पिकासो का दो लाइनों में विवरण दीजिए। चित्रकार पाब्लो पिकासो स्पेन के एक महान चित्रकार थे। ये बीसवीं सदी में सबसे ज्यादा विवादों में रहे थे और समृद्ध कलाकार थे। इन्होंने तीक्ष्ण रेखाओं का प्रयोग करके घनवाद को जन्म दिया था। इन्होंने कुछ चित्र ऐसे बनाए थे जो सिर्फ रेखाओं रेखाओं का प्रयोग किया था। और जो पाब्लो पिकासो की कलाकृति है ना, वो मानव वेदना का जीवित दस्तावेज है। इनका जन्म हुआ था 25 अक्टूबर अठारह सौ इक्यासी को स्पेन में और मृत्यु हुई थी 8 अप्रैल 1973 को मोगिन्स फ्रांस में हुई थी इनकी मृत्यु। प्रश्न संख्या 30, दिशात्मक विधि की परिभाषा एवं एक उदाहरण दीजिए। दिशात्मक विधि का प्रयोग मुख्यतः दिशा को प्रदर्शित करने में किया जाता है। इस विधि से अभी हमने पीछे पढ़ा था, एक बाल, घास, झाड़ियां, झाड़ आदि बनाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, केले का चित्र बनाकर उसमें हैचिंग विधि द्वारा प्रकाश व छाया दिखाओ। हैचिंग का आपको पता है, लाइनों का प्रयोग किया जाता है। हैचिंग के अंदर सीधी सीधी लाइनें लगाई जाती हैं, तो केले का चित्र बनाकर उसके अंदर आपको हैचिंग विधि से प्रकाश और छाया दिखानी है। प्रश्न संख्या 32, वस्तु चित्रण में अनुपात का महत्व दो लाइनों में बताएं। वस्तु चित्रण में उसकी लंबाई चौड़ाई का अनुपात और दूसरी वस्तु के साथ उसका अनुपात बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। प्रश्न संख्या 33, सेब का चित्र बनाकर रंग भरो। सेब का चित्र बनाना है और रंग भरना है। भाग घ, लघु उत्तरात्मक प्रश्न। लियोनार्दो दा विंची का जन्म कब और कहाँ हुआ था? लियोनार्दो दा विंची का जन्म हुआ था 15 अप्रैल चौदह सौ बावन को इटली में।
अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पैंतीस, तृतीय श्रेणी के रंगों की परिभाषा व इस श्रेणी के किन्हीं तीन रंगों के नाम लिखो। जो तृतीय श्रेणी के रंग हैं वो दो द्वितीय श्रेणी के रंगों को आपस में मिलाकर प्राप्त होते हैं और इसके जो तीन रंगों के नाम हैं वो हैं ओलाइव, स्लेट और ब्रिक रेड, इंडियन रेड जिसे कहते हैं। प्रश्न संख्या छत्तीस, रंग बिरंगी मोमबत्ती में प्रयोग होने वाली सामग्री के नाम लिखो। जब मोमबत्ती बनानी है तो सबसे पहले तो मोम चाहिएगा, फिर वो रंग बिरंगी बनानी है तो मोम वाले रंग चाहिएंगे और उसको शेप देने के लिए सांचा चाहिएगा और मोमबत्ती जलाने के लिए धागा चाहिएगा, धागा होगा तभी वो जलेगी। स्टिक्स चाहिएंगी मोम वाली, फ्राई पैन चाहिएगा, नीचे आग जलाने के लिए गैस चाहिएगा। लिख दो ये जितने भी चीजें हैं मेन मेन। प्रश्न संख्या सैंतीस, भूदृश्य चित्रण में मुख्य घटक कौन कौन से हैं और उनका क्या महत्व है, विवरण दें। भूदृश्य चित्रण में मुख्य रूप से भूमि, आकाश, वातावरण तथा मौसम के जो आवश्यक तत्व हैं, उन मौसम के जो आवश्यक तत्व के रूप में विद्यमान होते हैं उनको दर्शाया जाता है। अन्य घटक भी अलग अलग भूदृश्यों पर निर्भर करते हैं, यानी कि जैसा भी हम लैंडस्केप बना रहे हैं वो जैसे भी हम जगह का बना रहे हैं उसके हिसाब से बनाते हैं। यानी कि अगर हम पहाड़ी स्थान बनाएंगे तो वहां पर हमें पहाड़ और पहाड़ी बनानी पड़ेंगे, जो पहाड़ी पेड़ पौधे होंगे वो बनाएंगे, ढलवां छत वाले घर बनाएंगे। ऐसे अगर हम रेगिस्तान का लैंडस्केप बना रहे हैं तो वहां पर रेतीले टीले बनाने पड़ेंगे, वहां के जो पेड़ पौधे हैं वो बनाने पड़ेंगे और जो रेतीले स्थानों पर घर होते हैं वैसे घर बनाने पड़ेंगे। ये सब भूदृश्य में विशेष वातावरण निर्मित करने में बहुत ही सहायक होते हैं। मानव <clears throat> अगला प्रश्न, मानव चित्रण में चेहरे के अनुपातिक चित्रण से क्या अभिप्राय है? जिस प्रकार किशोर व वयस्क के शरीर के अंग एक विशेष अनुपात में होते हैं, जैसे छोटा बच्चा होता है उसके अंग अलग अनुपात में होते हैं, जैसे छोटे बच्चे का मुंह भी बिल्कुल गोल होता है, जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है वैसे ही मुंह का आकार भी अंडाकार होता जाता है गोल से। तो इसी प्रकार जिस प्रकार किशोर व वयस्क के शरीर के अंग एक विशेष अनुपात में होते हैं, उसी प्रकार चेहरे पर आंख, नाक, कान, होठ, ये जितने भी अंग हैं सभी सामान्यतः एक विशेष अनुपात में होते हैं। उदाहरण के रूप में देख लो, नाक की लंबाई को एक इकाई माना जाए तो नाक से नीचे से ठोड़ी तक और नाक के ऊपर से सीधे माथे तक तीन इकाई हो जाती हैं। इसी प्रकार आंख व कान की लंबाई भी सामान्यतः एक इकाई के बराबर होगी। अगला प्रश्न, दिए गए वृत्त का केंद्र ज्ञात करें। वृत्त पर कोई भी तीन बिंदु ले लेंगे, A B C. A B को मिला देंगे और बी सी को मिला देंगे।
अब ए बी जो हमारे पास एक जीवा आ गई, इसका बाइसेक्ट कर देंगे, यानी कि इसको दो समान भागों में बांटेंगे। और ऐसे ही बी सी को भी दो समान भागों में बांट देंगे। अब जो हमने ए बी का बाइसेक्ट किया, सी और डी पॉइंट की हेल्प लेंगे। सी वन दे देंगे, सी नाम पहले दे रखा, ई और एफ। अब ई एफ को मिला देंगे। और इधर से सी और सी वन और डी को। जहां पर भी ये दोनों लाइनें बाइसेक्ट वाली मिलेंगी वो आ गया ओ वृत्त का केंद्र। इस ओ को डार्क कर देंगे, क्योंकि जो हमारा आंसर होता है ज्योमेट्री में वही डार्क होता है। प्रश्न है 80 मिलीमीटर व्यास का वृत्त खींचे। 80 मिलीमीटर यानी कि 8 सेंटीमीटर व्यास है। ये एक से चार और वृत्त लगा देंगे, ये हो गया।
प्रश्न संख्या इकतालीस, बेकार गत्ते के टुकड़ों से बनाई गई किन्हीं तीन वस्तुओं के नाम लिखो। बेकार गत्ते का यूज करके हम जो चीज़ बनाते हैं ना, जैसे कि फोटो फ्रेम हो गया, गुड़िया का घर है और पेन स्टैंड या फिर कोई हैंगिंग, जो भी चीज़ हम बेकार गत्ते के टुकड़ों से बना सकते हैं उनके नाम लिखने हैं। भाग ड दीर्घ उत्तरात्मक प्रश्न बयालीस नंबर, मटके का चित्र बनाकर उसे मधुबन कला से सजाओ। मटके का चित्र बनाना है और उसके अंदर मधुबनी ड्राइंग बनानी है। धन्यवाद।